The haunting of Hill House की सीरीज में अब तक हमें दिखाया गया है कि कैसे पांच बच्चे जो अपने बचपन के अंदर काफी चीजें देख चुके हैं, जिसके अंदर सबसे बड़ा भाई जिसका नाम स्टीव था, उसके बारे में हमने फर्स्ट एपिसोड में जाना था। सेकंड एपिसोड में हमने स्टीव से छोटी बहन शर्ली की स्टोरी देखी थी कि वो कौन है, कहाँ रहती है और उसने बचपन में क्या क्या चीजें फेस की थी। उसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर तीन की शुरुआत होती है, जहाँ पे अब ये पूरी स्टोरी थियो पे बेस्ड है। एपिसोड के स्टार्टिंग में थियो अपने कमरे में अकेली सो रही थी, जहाँ पे उसे लगता है कि उसकी बहन नेली रात में डरने के कारण उसके पास सो रही है और नेली धीरे धीरे थियो का हाथ काफी जोर से पकड़ती जा रही थी। थियो कहती है कि नेली तुम इतनी क्यों डरी हुई हो जो इतनी जोर से हाथ पकड़ रही हो, लेकिन नेली जब पीछे देखती है तो उसे पीछे कोई भी नहीं दिखाई देता है। हमें बताया गया है कि थियो एक चाइल्ड साइकाइट्रिस्ट है, वो बच्चों के दिमाग को पढ़ती है और इसी के साथ में उन्हें हेल्प करती है वो जिस भी सिचुएशन में है उससे निकलने के लिए। थियो के पास एक क्लाइंट आए थे, ये क्लाइंट फॉस्टर होम के पेरेंट्स थे जिनके पास में एक बच्ची रह रही थी। इस बच्ची के सिम्टम्स ये बताए गए थे कि ये बच्ची किसी से बात नहीं कर रही है, हर समय खोई रहती है। थियो इस बच्ची से मिलने के लिए आती है और उसे पूछती है कि आखिर तुम इतनी परेशान क्यों रहती हो और अकेली अकेली क्यों खेल रही हो। बच्ची बताती है कि मैं मिस्टर स्माइली को देखती हूँ, उनकी स्माइल बहुत बड़ी है और वो हमेशा बस देख के मुझे हंसते ही रहते हैं। थियो पूछती है कि तुम्हारे मिस्टर स्माइली कहाँ रहते हैं, तो बच्ची बताती है कि वो घर के नीचे रहते हैं। थियो के पास में पावर्स थी और ये पावर्स उसके पास बचपन से ही थी कि वो अगर किसी भी इंसान को टच करेगी तो उसे उस इंसान के बारे में बहुत कुछ चीजें पता चल जाएंगी। लेकिन थियो ने जब इस बच्ची को टच किया तो उसे कुछ तो फील हो रहा था कि इस बच्ची के साथ गलत हो रहा है, लेकिन वो क्या चीज गलत हो रही है, उसे कौन सी स्पिरिट सता रही है, ये बात थियो को नहीं पता चल रही थी। थियो इस बच्ची से कहती है कि मैं भी बचपन में तुम्हारे जैसी थी, हमेशा अकेले रहना पसंद करती थी और सोचती थी कि अगर मुझे बचे रहना है तो मैं हमेशा अकेले रहूंगी ताकि मैं सबकी नजरों से दूर रहूं। फॉस्टर पेरेंट्स थियो को इस बच्ची के सिम्टम्स बताते हैं कि बच्ची स्कूल के अंदर बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रही है, इसके सारे ग्रेड्स गिर चुके हैं, हर समय अपने में रहती है, न किसी से बात करती है। थियो पूछती है कि ये सब कुछ कब से हुआ है, तो ये फॉस्टर पेरेंट्स बताते हैं कि जब से ये बच्ची हमारे पास में आई है उसके बाद से ये बच्ची पहले जैसी नहीं रही है। थियो इस बच्ची की पेंटिंग देखती है जिसके अंदर वही क्रीपी स्माइल वाला आदमी इस पेंटिंग का मेंबर था। सीन यहाँ पे पास में शिफ्ट हो जाता है जहाँ पे थियो इस टाइम पे एक बच्ची है और ये लोग जब हिल हाउस में नए नए आए थे तो यहाँ पे काफी सारी चीजें ऐसी ही पड़ी थी, मानो कि पहले वाले लोगों ने इस घर को खाली ही ना किया हो। इसी कारण ह्यूग यानी कि थियो के फादर इस घर की चीजों को हटा रहे थे। कुछ बंद बॉक्सेस को देख के थियो कहती है कि ये वेस्ट है, लेकिन एक बॉक्स को देखते ही वो रुक जाती है और कहती है कि इसके अंदर जरूर कोई अलग चीज है। जब यही बॉक्स थियो के फादर ओपन करते हैं तो उन्हें काफी टाइम पुरानी एक अल्कोहल की बोतल मिलती है, जिसके बाद में थियो के फादर थियो से पूछते हैं कि आखिर तुम्हें कैसे पता चला कि इसके अंदर आखिर क्या रखा है। थियो कहती है कि बस ये मुझे यूं ही पता चल गया।
यहाँ ओलिविया मिसेस डेडली के साथ में खड़ी थी और तभी वहाँ पे थियो पहुँचती है। ओलिविया का कहना था कि क्या ये जगह थोड़ी ठंडी नहीं लग रही है तुम्हें, यहाँ पे हाथ लगा के देखो। तो थियो बोलती है कि मुझे हर समय ये पूरा घर ठंडा लगता है। प्रेजेंट में थियो अभी शर्ली के साथ ही रह रही थी। शर्ली के साथ उसे रहना पसंद था और उसी के साथ खाना वगैरह भी वो खाती थी। शर्ली कहती है थियो को कि तुम चाहो तो तुम बाहर भी रह सकती हो, खाना भी तुम बाहर से ही ऑर्डर कर सकती हो, क्योंकि थियो जॉब करती है। लेकिन फिर भी थियो अकेले नहीं रहना चाहती थी और हमेशा अपनी बहन के पास ही रहती थी। जिसके बाद सीन हमें पास्ट का दिखाया जाता है। इस टाइम पे यहाँ थियो और ल्यूक खेल रहे थे, जहाँ पे वो किचन में थे। उन्हें एक आवाज ट्रांसफर करने वाला पाइप मिला। ये दोनों बच्चे इस चीज को फॉलो करते हुए एक रूम में पहुंच जाते हैं जो कि बंद था। उस रूम में अलग ही तरीके की स्मेल आ रही थी। थियो कहती है कि ये किसी बीमार आदमी का कमरा था जो कि बहुत हद से ज्यादा बीमार था और उसी के पास में ये पाइप लगा हुआ था। मानो कि वो किचन के अंदर अगर उसे कुछ भी मंगाना हो तो इसी पाइप के थ्रू कहा करता होगा। अब थियो जो बच्ची उसकी क्लाइंट थी उसके बारे में अच्छी खासी रिसर्च करने लग गई थी। यहाँ पे सीन थोड़ा पास्ट में शिफ्ट होता है, जहाँ पे स्टीव वो बुक पब्लिश करने वाला था और उसी बुक के पब्लिश होने के बाद अगर वो फेमस हो जाती है तो उसकी रॉयल्टी का कुछ परसेंट वो अपने सिबलिंग्स में भी बांटने वाला था। ये बात शर्ली को अभी तक मंजूर नहीं थी। थियो ने वो बुक तो अभी तक पढ़ी भी नहीं थी कि आखिर उस बुक के अंदर क्या क्या लिखा है, लेकिन जो इससे थियो ने लिखे थे उससे थियो काफी ज्यादा इम्प्रेस थी। यहाँ सीन पास्ट में शिफ्ट होता है, जहाँ पे थियो अपने रूम के अंदर डांस कर रही थी। यानी कि थियो अपने भाई बहनों के साथ में नहीं खेला करती थी, बल्कि वो अकेले रहना ज्यादा पसंद करती थी। उसी समय उसके दरवाजे को कोई जोर जोर से खटखटाता है। थियो पहले पूछती है कि आखिर बाहर कौन है, तो बाहर से कोई आवाज नहीं आती है। इसी कारण वो नीचे बैठ के देखती है, लेकिन नीचे भी किसी के पैरों के निशान नहीं थे। तब थियो वापस से खड़ी होकर डांस करने लग जाती है और उसे लगता है कि उसका छोटा भाई ल्यूक उसके साथ मस्ती कर रहा है। थियो जब परेशान होती है तो वो अकेली ही क्लब में चली जाया करती है। इस बार उसे क्लब में वही लड़की मिली थी जो कि हमें फर्स्ट एपिसोड में दिखाई गई थी, लेकिन थियो इस बार इसी लड़की को इग्नोर करती है और उससे बात नहीं करती क्योंकि थियो खुद डिस्टर्ब थी नेली की मौत के कारण। बचपन में जब थियो और ल्यूक किचन के अंदर खेल रहे थे और इन्हें एक मिनी लिफ्ट मिलती है, लेकिन तभी वहाँ पे मिसेस डेडली पहुंच जाती है जो कि इन दोनों बच्चों को बुरी तरीके से डांट देती है कि क्या ये तुम्हारे खेलने की जगह दिख रही है, आज के बाद तुम में से कोई बच्चा यहाँ पे नहीं आएगा, ये अच्छी जगह नहीं है। लेकिन जैसे ही मिसेस डेडली थियो के शोल्डर पे हाथ रखती है तो थियो बोलती है कि मिसेस डेडली की कोई गलती नहीं है, ये डरी हुई है कि यहाँ पे कोई खतरा हो सकता है। मिसेस डेडली कहती है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगा, तो थियो कहती है कि बस मुझे पता चल गया। प्रेजेंट में थियो उस बच्ची के बारे में रिसर्च करती है और उसके पास्ट के बारे में पता करती है और इसी के साथ में क्रीपी स्माइल वाले आदमी को भी ढूंढने की कोशिश कर रही थी। पास्ट के अंदर थियो जब एक बार किचन के अंदर आती है तो उसे दिखाई देता है कि इसी मिनी लिफ्ट के अंदर कोई बैठा है, लेकिन ये और कोई नहीं बल्कि ल्यूक था। वो थियो को कहता है कि प्लीज मुझे इसे यूज करने दो, मैं बस एक बार ऊपर जाना चाहता हूँ और वैसे भी ये बड़े लोगों की लिफ्ट है ही नहीं, मैं अगर बड़ा हो गया तो इसमें कभी नहीं बैठ पाऊंगा, प्लीज मेरी मदद करो और मैं बस एक बार ऊपर जाके वापस नीचे आ जाऊंगा।
थियो ल्यूक की बात मान लेती है, मिनी लिफ्ट के अंदर ल्यूक को बिठाती है और उसके बाद में बटन प्रेस करती है, लेकिन ये लिफ्ट ऊपर जाने की बजाय ऑटोमेटिकली नीचे चली जाती है। ल्यूक काफी ज्यादा डर चुका था। थियो यहाँ पे ल्यूक को ऊपर लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन फिर भी वो बटन काम नहीं कर रहे थे। ल्यूक यहाँ पे जब टॉर्च जला के अपनी आंखों के सामने देखता है तो उसे एक स्केलेटन अपनी तरफ आगे बढ़ता हुआ दिखाई देता है। ल्यूक जोर जोर से चिल्लाने लगता है, जैसे कि मानो कि वो डर के मारे पागल हो जाएगा। थियो भी इस डर के कारण चिल्लाने लगी और वो स्केलेटन ल्यूक की तरफ आगे बढ़ता ही जा रहा था और थियो कुछ नहीं कर पा रही थी। इन दोनों के चिल्लाने के कारण यहाँ पे ह्यूग और ओलिविया दोनों पहुंच जाते हैं। ह्यूग कैसे तैसे इसके बटन को ठीक करता है और अपने बेटे की मिनी लिफ्ट को ऊपर ले आता है। ल्यूक का शर्ट फटा हुआ था और ल्यूक बहुत बुरी तरीके से डरा हुआ था। ल्यूक बोलता है कि नीचे कोई है, नीचे कोई है, आप मेरी बात मानिए। और सारा इल्जाम थियो पे लग जाता है कि थियो को ऐसा करना ही नहीं चाहिए था। इसी कारण वो रो धो के अपने रूम में चली जाती है। यहाँ पे प्रेजेंट में थियो रात में सो रही थी और धीरे धीरे करके उसकी बेडशीट हटती जा रही थी और इसी डर के मारे उसकी आंख खुल जाती है। और ये वही वाला दिन था जब शर्ली ने थियो को बताया था नेली के बारे में। हमें यहाँ पे पास्ट के सीन में नेली की वेडिंग दिखाई जाती है, जहाँ पे नेली, स्टीव और शर्ली थे। ल्यूक एक ड्रग एडिक्टेड था, इसीलिए वो अपनी बहन नेली की वेडिंग में नहीं आया था। वहीं पे स्टीव अपने दोस्तों को ढूंढ रहा था और नेली यहाँ पे थियो को ढूंढ रही थी। स्टीव और नेली दोनों मिलके अपने दोस्तों को ढूंढने के लिए जाते हैं तो कमरे के अंदर से एक लड़की तो मिल जाती है। तब वहाँ पे स्टीव और नेली दोनों रुक जाते हैं कि शायद इन्हें लगेगा कि अंदर से इनका कोई दोस्त बाहर निकलेगा, लेकिन कुछ देर बाद में वहाँ से थियो बाहर निकलती है। तब जाके स्टीव और नेली को पता चलता है कि थियो को लड़के नहीं बल्कि लड़कियां पसंद है और ये बात स्टीव और नेली यानी कि थियो के भाई बहनों ने भी एक्सेप्ट कर ली थी। प्रेजेंट में यहाँ शर्ली नेली की मौत के बारे में थियो को बताती है और शर्ली पूछती है थियो से कि आखिर मैं अपने बच्चों को क्या बोलूंगी कि आंटी नेली को क्या हुआ है। जब मेरे बच्चे पूछेंगे कि आंटी नेली के साथ ऐसा किसने किया तो मैं उन्हें क्या बताऊंगी। तो थियो बोलती है कि वो अगर मेरे सामने भी आएंगे तो मैं भी उन्हें यही कहूंगी कि नेली आंटी ने ये सब कुछ खुद से किया है और ऊपर से मुझे तो नेली आंटी पे बहुत गुस्सा आ रहा है। इसका मतलब है कि थियो अपनी बहन नेली के ऊपर इस चीज को लेके गुस्सा थी कि उसे इस हिल हाउस के अंदर नहीं जाना, तो फिर आखिर वो जानकर उस हिल हाउस के अंदर क्यों गई और नेली को पता था कि वो अगर मारी जाएगी तो पीछे से उसकी फैमिली पे क्या असर पड़ेगा। इन सब चीजों के बावजूद भी नेली अकेली उस हिल हाउस में चली गई। यही रीजन था कि जब नेली की बॉडी को नीचे उतारा जा रहा था तो वहाँ पे शर्ली, हैरिस और थियो खड़े थे, लेकिन थियो ने नेली की बॉडी को देखा तक नहीं था। यहाँ पे लियो कभी अपनी ही पेंटिंग्स बना रहा था और वो एबिगेल के बारे में कहता है। थियो कहती है कि एबिगेल कौन है। लियो कहता है कि तुम भी सबकी तरह मेरी कोई बात नहीं मानोगी, उसी तरीके से जैसे कि मैंने बताया था कि नीचे बेसमेंट है, जबकि मम्मी और डैडी बोलते हैं कि नीचे तो कोई बेसमेंट है ही नहीं, पूरे घर के ब्लूप्रिंट में बेसमेंट है ही नहीं, और जबकि मैं नीचे जाके आया हूँ और मुझे सब कुछ पता है कि नीचे क्या चीजें हैं। तो थियो बोलती है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगी, अगर तुम गए हो नीचे बेसमेंट में तो जरूर नीचे बेसमेंट होगा और मैं उसे ढूंढ के निकालूंगी। तुम बस मुझे इतना बताओ कि तुमने कहा था कि नीचे वहाँ पे सीढ़ी रखी है, तो वो आखिर तुमसे कितनी दूर होगी। ल्यूक थियो को पीछे करता जाता है और किचन से उतना एवरेज बताता है जहाँ पे वो सीढ़ी रखी थी। थियो वहाँ पे एक जूसर को हटाती है और तभी वहाँ से उसे नीचे जाने का रास्ता मिलता है, मानो कि वो एक तहखाना हो।
वो उसका दरवाजा खोलती है जहाँ पे उसे नीचे सीढ़ियाँ दिखाई देती है। थियो बिना डरे ही नीचे पहुँच जाती है और वहाँ की लाइट्स ऑन करती है। पहले तो कमरा बहुत ज्यादा अंधेरा था, लेकिन लाइट्स ऑन करने के बाद उसे कुछ चीजें दिखाई देती है और इसी के साथ में एक बुक भी दिखाई देती है और इसी के साथ में ल्यूक की फटी हुई पॉकेट भी दिखाई देती है, यानी कि सच में कोई नीचे था। थियो एक दरवाजे को खोलने वाली थी और तभी सीन प्रेजेंट में शिफ्ट हो जाता है। थियो उस फॉस्टर होम के अंदर पहुंचती है जहाँ की बच्ची उसकी एक क्लाइंट थी। थियो बोलती है कि मैं बस घर का इंस्पेक्शन करने के लिए आई हूँ। फॉस्टर होम के पेरेंट्स बताते हैं कि क्या आप घर पे भी विजिट किया करती है, तो थियो बोलती है कि मैं बस यहाँ से गुजर रही थी, इसीलिए मैं चाह रही थी कि एक बार उस बच्ची से मिल लूं और उसके बारे में जान लूं। क्या मैं आप लोगों का बेसमेंट चेक कर सकती हूँ? ये कपल थियो को बेसमेंट में जाने का रास्ता दिखा देते हैं। थियो इस घर के बेसमेंट में पहुंचती है जहाँ पे वो पहले से ही अपने ग्लव्स उतार देती है और हर एक चीज को महसूस करने की कोशिश करती है। वो सोच रही थी कि यहाँ पे कोई पैरानॉर्मल एक्टिविटी है जो कि इस बच्ची को परेशान कर रही है। हर चीज को छूते हुए उसे अलग अलग चीजें महसूस होती है, लेकिन एक टाइम आता है जब वो काउच को टच करती है। काउच को टच करते ही थियो को लगता है कि जरूर यहाँ पे कुछ ना कुछ है। वो जैसे उस काउच पे पूरा लेटती है तो थियो का पूरा जेस्चर चेंज हो जाता है, मानो कि थियो के साथ कोई जबरदस्ती कर रहा है। थियो अपनी आंखों से ऊपर की तरफ देखती है जहाँ उसे वुडन पे दो आंखें और एक स्माइल बनी हुई दिखती है। अब थियो को सब कुछ समझ में आ चुका था कि ये बच्ची मॉलेस्ट हो रही थी और ये करने वाला और कोई नहीं बल्कि इनके ही घर का कोई मेंबर है। इसी कारण वो बच्ची बहुत परेशान रहने लगी। थियो जब निकल के बाहर आती है और इसी आदमी से हाथ मिलाती है तो थियो को समझ में आ जाता है कि यही वो आदमी है जो उस बच्ची को फिजिकली मॉलेस्ट करता है। थियो उस घर से बाहर निकलती है और उसके बाद में सोशल वर्कर्स को कॉल कर देती है कि जैसे पुलिस वाले इस आदमी से पूछेंगे तो यह आदमी एक ही मिनट में सब कुछ बता देगा। उस आदमी को अरेस्ट कर लिया जाता है। यहाँ पे थियो रात में अपनी मॉम ओलिविया के पास में पहुंचती है, जहाँ पे ओलिविया थियो से पूछती है कि आखिर तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, तुमने अपने आप ही अपने पापा की मदद करके एक बॉक्स में से बॉटल ढूंढ ली और उसके बाद में तुमने खुद से बेसमेंट भी ढूंढ लिया। थियो माफी मांगती है कि अकेले अगली बार मैं कहीं नहीं जाऊंगी। ओलिविया कहती है कि बेसमेंट में जाने के बाद तुम्हें पता है वहाँ क्या मिला? वहाँ पे एक बुक मिली, एक ऐसी बुक जिसके अंदर पास्ट की बहुत सारी इलीगल चीजें लिखी हुई है। पहले के टाइम में लोग शराब का बिजनेस किया करते थे और इलीगली तरीके से इसे बुक्स के अंदर लिखते थे, इसी कारण वो रूम को किसी ने भी नहीं देखा था और अच्छा हुआ जो तुमने रूम देख लिया। यहाँ पे ओलिविया जैसे ही अपनी बेटी थियो के हाथ पे हाथ रखती है तो थियो को दिखाई देता है कि उसकी मॉम ओलिविया पहले के जैसे नहीं है, बल्कि उसकी मॉम के हाथ पूरी तरीके से कटे हुए हैं, आधा सर फटा हुआ है, बालों में से खून निकल रहा है और आधा चेहरा खराब हो रखा है। थियो ये सारी चीजें देख के बहुत बुरी तरीके से डर जाती है और वहाँ से चिल्लाती हुई पीछे हट जाती है। इसका मतलब था कि थियो की मॉम ओलिविया के अंदर जरूर कुछ ना कुछ है। यहाँ अब उस आदमी को अरेस्ट कर लिया गया था। अब जब थियो हर चीजों को टच करके चीजें महसूस कर सकती थी तो ओलिविया ने अपनी बेटी की मदद के लिए एक काम किया। ओलिविया यहाँ थियो को कहती है कि तुम हमेशा वुलन्स पहन के रखती हो, फिर चाहे वो कितनी भी गर्मी क्यों नहीं हो, तो इसीलिए देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेके आई हूँ, ये तुम्हारी मदद करेंगे। थियो कहती है कि मुझे हर समय इस घर में ठंड लगती है, इसी कारण मैं वुलन पहन के रखती हूँ। और यही रीजन था कि थियो उस दिन के बाद से ग्लव्स पहनने लग गई थी। ग्लव्स पहनने के बाद वो अपनी मॉम ओलिविया से हाथ भी मिला सकी थी, क्योंकि डायरेक्ट हाथ मिलाने पे उसे अपनी मॉम की बॉडी के अंदर कोई और दिखाई दे रहा था। प्रेजेंट से कुछ टाइम पहले के अंदर जब स्टीव ने वही बुक सेल आउट करी तो उस बुक से कुछ प्रॉफिट होने लगा, जिसके बाद में थियो का भी हिस्सा अलग कर दिया गया और उसे वो चेक दे दिया गया। स्टीव पूछता है कि आखिर तुम इतने पैसों का क्या करोगी? तब यहाँ पे थियो आंसर दे के जाती है कि मैं उस पैसों की अपनी मास्टरीज कंप्लीट करूंगी। यानी कि थियो जो अपना पैशन फॉलो करना चाहती थी उसमें उसने मास्टरी कर रखी थी। अब थियो को लगने लगा था कि शायद उसकी बहन के साथ में जो कुछ भी हुआ है उसे वो जानने का हक रखती है। इसी कारण वो अपनी पूरी हिम्मत इकट्ठी करती है और शर्ली के घर में पहुंच जाती है। शर्ली के घर में नीचे ही उन्होंने वही रूम बना रखा था जहाँ पे वो बॉडीज को रखते थे, तैयार करते थे और फ्यूनरल के लिए भेजा करते थे। थियो ने वहाँ पे अपनी बहन नेल को देखा और वो नेल बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार होके लेटी हुई थी, मानो कि वो एक ही सेकंड में जिंदा हो जाएगी। थियो अपने हाथों से ग्लव्स उतारती है और अपनी बहन नेल के सर के ऊपर एक हाथ रखती है। कुछ ही देर के अंदर थियो इतनी जोर से चिल्लाती है मानो कि उसे बहुत गंदे विजन्स दिखाई दिए हो कि नेल की मौत कैसे हुई है। सब कुछ पता चलने के बाद थियो वहाँ पे जोर जोर से बैठ के रोने लगती है, बहुत जोर से रोती है वो। अगले सीन में थियो शर्ली के घर के बाहर बैठी थी और वहाँ पे हैरिस थियो के रोने की आवाज सुन के आया था। थियो वहाँ पे अकेली बैठ के ड्रिंक कर रही थी और उसने अपनी ही एक फ्रेंड को कॉल करके भी बुलाया था। थियो जाने से पहले हैरिस को बताती है कि शर्ली को तुम्हारी चेकबुक के बारे में पता है, तो अच्छा यही होगा कि तुम जल्दी से कोई बहाना सोच के रखो। शर्ली उसी लड़की से मिलती है जिससे कि वो क्लब में मिली थी, लेकिन ये लड़की बोलती है कि क्या हम दोनों पहले मिलके कोई बात नहीं कर सकते? तो थियो बोलती है कि आखिर तुम्हें क्या जानना है ये बताओ मेरे दिन के बारे में। आज मैंने एक बच्ची को अटेंड किया जिसमें उसके ही फॉस्टर फादर उसे मॉलेस्ट कर रहे थे, फिजिकली अब्यूज कर रहे थे। उस बच्ची को मैंने बचाया। उसके बाद में अपनी बहन नैली की मौत के बारे में मैंने जाना कि आखिर वो कैसे मरी और इन सब चीजों के बाद में मैंने तुम्हें बुलाया है। इसी के साथ में हमें एपिसोड के लास्ट सीन में दिखाया जाता है बिल्कुल पास्ट का सीन, वो आखिरी दिन जब ह्यूग अपने पांचों बच्चों को लेके भाग रहा था। यहाँ पे थियो नीचे उतरती हुई आती है सारी आवाजों को सुन के और उसके बाद यहाँ ह्यूग थियो को कहते हैं नेली और ल्यूक को जल्दी ले जाओ और कार में बिठा दो। थियो पूछती है कि आखिर हुआ क्या है, आप मुझे कुछ तो बताइए। पूरे घर के अंदर अलग अलग तरीके की आवाजें आ रही थी। जैसे ही ह्यूग अपनी बेटी थियो का हाथ पकड़ता है तो उसे सारे विजन्स दिखाई देने लगते हैं कि कैसे ओलिविया उन्हीं की वाइफ अलग अलग तरीके से भूत बनती जा रही है और ह्यूग के साथ में भी कितना कुछ बुरा होता जा रहा है। जिसके बाद में थियो रोती हुई कहती है कि मुझे टच मत करिए, मुझे कुछ मत बताइए। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। इस एपिसोड में हमें पता चला था कि थियो के साथ में भी इस हिल हाउस में क्या क्या हुआ था। तो अगला आने वाला एपिसोड हमें जरूर लगता है कि ये ल्यूक के बारे में होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।